नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप फॉन पेपर अपना अकाउंट क्रियेट करने के बाद में उसके अंदर आप complete KYC कैसे कर सकते हैं उसके अंदर bank details कैसे add कर सकते हैं और यहां तक ही आपको यह भी बताऊंगा कि उसके अंदर आप money transfer कैसे क कर सकते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना है अभी वीडियो लाइक करना है और यदि आपको मेरे चैनल पर नए है तो चैनल सबस्क्राइब तो करिया गाई सबसे पहले आपको प्ले स्टोर पर जाना है और प्ले स्टोर पर जाने के बाद मैं आपको टाइप करना है फॉ your mobile number तो guys मैं आपको बता देता हूँ कि phone paper आपको अपना account create करने के लिए सबसे पहले आपको 10 digit का अपना mobile number डालना है जो आपके bank account से link हो तो आपको पहले यह ध्यान रखना है जो bank account से link mobile number है वो यहाँ पर आपको type करना है तो यहाँ पर मैं अपने mobile number टाइप करता हूँ और फिर मैं आपको next बताता हूँ तो guys mobile number टाइप करने के बाद में यहाँ पर नीचे आपको एक option दिख रहा होगा process का तो आपको इसके उपर आपको simply click कर देना है तो जैसे आप click करोगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते है enter the five digit OTP sent to आपका mobile number तो आपके mobile number पर एक OTP आएगा तो उसको आपको यहाँ पर fill up करना है तो guys OTP डालने के बाद में आपको simply नीचे देख सकते है verify का option है तो इसके उपर आपको click करना है next तो इसके उपर आपको next click करना है और next के बाद में यहाँ पर नीचे फिर से आपको next पर करना है यहाँ पर आपको 4 बार देख सकते है next पर click करना है तो यहाँ पर मैं simply फिर से next पर click करूँगा तो यहाँ पर देख सकते हैं फिर से आपको done के उपर click करना है तो आपके सामने कुछ इस तरीके के interface आ जाएगा तो guys यहाँ पर आपको अपना complete account बनाने के लिए simply आपको दो steps follow करना है पहला step यह है कि आपको अपना KYC करना है और दूसरा यह है कि आपको अपने bank account को add करना है तो सबसे पहले मैं आपको बता जिता हूँ आपको अपने KYC कैसे कर सकते है तो guys यहाँ पर KYC करने के लिए यहाँ पर आप देख सकते है menu bar के उपर आपको किलिक करना है और जैसे आप किलिक करेंगे तो आपको सामने कुछ इस तरीके के interface आ जाएगा उपर ही उपर आपको यहाँ पर देख सकते है KYC details तो यहाँ पर देख सकते नीचे please complete your KYC और आगे लिखावा verify तो यहाँ पर आपको verify को उपर आपको किलिक करना है जैसे आप verify को उपर किलिक करोगे तो कुछ seconds के बाद में यहाँ पर देख सकते है complete KYC तो guys यहाँ पर देख सकते है document तो driver license है तो इसके उपर आपको यहाँ पर देख सकते है साइड में जब आप किलिक करोगे तो यहाँ पर आप driving license लगा सकते है नरिय का job card number लगा सकते है voter ID card लगा सकते है passport और pen card तो मानली जगाइज मैं यहाँ पर voter ID पर किलिक करता हूँ तो जैसे आप verify के उपर किलिक करोगे तो आपका complete KYC हो जाएगा तो यह बहुत अच्छा आसान तरीका है KYC करने का तो KYC करने के बाद में फिर से आच्पका हूँ back बैक आने के बाद में अम आपको बताऊँगा कि आप अपना bank account को कैसे add कर सकते है तो यहाँ पर एक option डिरेक्ट आपको दिया जाता है कि add bank account तो इसके उपर आपको simply किलिक करना है तो किलिक करने के बाद में आपके सामने कुछ seconds के बाद में इस तरीका का interface आ जाएगा तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो popular bank जैसे yes bank हो गया और state bank of india हो गया, access bank हो गया, bank of barodha तो यह bank आपके सामने आ चुके हैं और नीचे भी आपको complete bank की list मिलेगी यहाँ पर देख सकते हैं airtel payment banks भी है तो complete यहाँ पर आपको मिल जाएंगे और याद फिर भी नहीं मिलता है तो उपर देख सकते हैं search bank तो search bank में आपका जो bank का name हो वो आप डाल दे वो bank आ जाएगा अब guys मैं आपको एक example के लिए बता देता हूँ मानली जै मेरा state bank of india में है, sbi में मेरा account है तो जैसे ही मैं यहाँ पर click करूँगा, तो यहाँ पर दो option मेरे को दिखाई देंगे Vodafone, Airtel, तो मेरे दो sim लगी हुई है, तो जिस भी sim से आपको करना है तो उसके उपर आपको click करना है, click करने के बाद में आपको continue पर click करना है तो guys मैंने आपको पहले भी बताया था कि जिस sim से आप create करते हो अपना account तो उस sim से ही मतलब आपका bank account link होना चाहिए, तब ही जाव के आप अपना account create कर पाऊगे तो guys यहाँ पर हमाँ आपको बताएं, जैसे आप इसके उपर click करोगे, तो आपको एक OTP send करेगा आपके mobile number पड़े तो जो आप mobile number पर OTP send करेगा, उसको आपको यहाँ पर डालना पड़ेगा, डालने के बाद में यदि आपने पहले कोई UPI pin जनरेट कर रखे हो, जैसे Google Pay का account बना रखा हो, तो वो same UPI रख सकते हैं, वरना आपको जो debit card होता है, माली जो visa debit card हो, रुपे debit card हो, तो उसके detail आप पहली बार हो, तो six digit का आपको UPI pin जनरेट कर लेना है, और जनरेट करने के बाद में सिंपल सा step है, आपको ओके पर कर दिना किलिक, और जैसे आप इतना कुछ करोगे, तो आपका एक account create हो जाएगा, गाईज यह सिंपल steps थे, आपको कुछ भी नहीं करना, दो step आपको follow करना है, और आपका एक account तयार हो जाएगा, और गाईज इसके अंदर और ज्यादा कुछ भी नहीं है, आपको deeply जाने की बिल्कुल जरुरत नहीं है,